तो b.Ed entrance देने वाले सभी छात्रों के लिए बहुत बड़ी खबर, जो भी छात्र b.Ed entrance दिए थे, b.Ed entrance पास कर चुके हैं। आप लोग जानते हैं कि b.Ed entrance का रिजल्ट जारी किया जा चुका है। फीस को लेकर के इंतजार कर रहे थे कि b.Ed entrance का फी कितना रहने वाला है, तो फाइनल देखिए न्यूज निकल के आ गया है कि b.Ed छात्रों का शुल्क अब एक लाख पंद्रह हज़ार रुपये, यानी आप b.Ed करना चाहते हैं तो एक लाख पंद्रह हज़ार रुपये देने होंगे। तो यहाँ पर हम बताएंगे कि b.Ed में जो तीन प्रकार के कॉलेज होते हैं, सरकारी कॉलेज, अंगीभूत कॉलेज और निजी कॉलेज, तो इन तीनों जो है कि कॉलेजों का फ़ी क्या है अलग अलग। उससे पहले b.Ed entrance जो छात्र पास कर चुके हैं उससे जो है कि OnlineCollegeChoicefilling कब लिया जाएगा उनको पहले दिखाते हैं, फिर इस न्यूज़ को हम विस्तार से बताएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो भी छात्र b.Ed पास किए हैं उसके काउंसलिंग को लेकर के लिंक को एक्टिवेट किया गया है। स्क्रॉल करते हुए नीचे की ओर आएंगे तो आने के बाद यहाँ पर तमाम डिटेल्स दी गई है। यहाँ पर रजिस्ट्रेशन स्टार्ट्स की डेट, उसके बाद कितना फी लिया गया, तमाम डेट यहाँ पर दी गई है। अब देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है कि first phase counselling registration date, तो फर्स्ट फेज के लिए जो काउंसलिंग के लिए आवेदन लिए जाएंगे, रजिस्ट्रेशन होगा, वो आपको सात अक्टूबर से लिया जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लिंक को भी एक्टिवेट किया गया है, यानी ये देखिए यहाँ पर बना दिया गया है और ये लिंक जो काम करेगा आपको सात अक्टूबर से काम करेगा। तो इस लिंक पर टच करके आप जो है कि काउंसलिंग के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब इस न्यूज़ को समझिए। दरभंगा ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय में शुक्रवार से शुरू b.Ed छात्रों के बेमियादी धरना प्रदर्शन के मद्देनजर शनिवार को छात्रों की मांग मान ली गई। अब शुल्क में वृद्धि के आदेश को वापस ले लिया गया है। कुल सचिव ने शनिवार को इस आशय की अधिसूचना जारी कर दी है। और यहाँ पर देखिए कहा कि अधिसूचना में कहा गया कि कोविड नाइन्टीन महामारी से उत्पन्न परिस्थितियों एवं बाढ़ के भयंकर प्रकोप के मद्देनज़र विश्वविद्यालय ने निर्णय किया है। विश्वविद्यालय द्वारा दस मई दो हज़ार उन्नीस को जारी b.Ed की फीस वृद्धि संबंधी सूचना को तत्काल प्रभाव से स्थगित किया जाता है। अतः b.Ed शुल्क संबंधित ग्यारह अगस्त दो हज़ार अठारह को जारी अधिसूचना पूर्णतः मान रहेगी। अब देखिए ग्यारह अगस्त दो हज़ार अठारह को सूचना जारी की गई थी एक लाख पंद्रह हज़ार के लिए। बहुत ही बड़ी खबर है सभी छात्रों के लिए, जो भी छात्र इस बार एंट्रेंस पास कर चुके हैं। अगर दस मई दो हज़ार उन्नीस के आधार पर काम होता तो डेढ़ लाख रुपया आपको b.Ed करने में दोनों वर्षों का देना होता, लेकिन अब जो है कि ग्यारह अगस्त दो हज़ार अठारह यानी कोरोना का तोहफा सभी छात्रों को मिला है। यानी 11 अगस्त 2018 को जो फी को लेकर के गाइडलाइन जारी की गई थी, इसी आधार पर अब काम होगा। यानी अब छात्र से एक लाख पंद्रह हज़ार रुपये ही दोनों वर्षों का लिए जाएंगे, यानी एक लाख पंद्रह हज़ार, यानी कंस्टिट्यूएंट कॉलेज और प्राइवेट कॉलेज, यानी दोनों कॉलेज को इतना ही अब लेना होगा फी और इतना में ही b.Ed करवाना होगा। उसके बाद हम बात कर लेते हैं कि सरकारी गवर्नमेंट कॉलेज की। तो गवर्नमेंट कॉलेज में होता है क्या कि फर्स्ट ईयर का जो फी होता है वो साढ़े बारह हज़ार होता है, वहीं सेकेंड ईयर का जो फी होता है साढ़े ग्यारह हज़ार होता है। दोनों को जोड़ दीजिए। अब देखिए तो इनका जो है कि b.Ed चौबीस हज़ार में ही क्लियर हो जाता है। उसके बाद एस सी एस टी दिव्यांग के लिए जो है कि उनका जो है कि उनका तो नौ हज़ार में ही दोनों वर्ष का b.Ed क्लियर हो जाएगा। तो यही फी है। आपने इस फी स्ट्रक्चर को देख लिया है। छात्र हित में अधिक से अधिक शेयर करें ताकि अन्य छात्र भी इस जानकारी का लाभ ले।